अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel First Bite. आज हम बनाएंगे mongolian chicken, वो भी fried rice के साथ। तो टू रेसिपीज़ हैं, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक दीजिएगा। चलिए ये बनाते हैं। सबसे पहले हम स्टेप वन में लेंगे चिकन, जिसको हमने मैरिनेट करना है। तो मैंने ढाई सौ ग्राम चिकन ली है, जिसको स्ट्रिप्स में कटिंग कर लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे हम salt one tablespoon, pepper one teaspoon, corn starch three tablespoon full और एक जाएगा एग। इसको हम अच्छे से फेंट के शामिल करेंगे और हाथ की मदद से अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। और एक टेबलस्पून इसमें जाएगा विनेगर, आप जो चाहे यूज़ कर सकते हैं। आधे घंटे का रेस्ट देंगे। स्टेप टू पे आ जाएंगे। इसके लिए मैंने लिया है एक पैन, इसको हमने गरम करके इसमें ऑयल डाला है और उसको मीडियम टू लो फ्लेम पर हम तमाम स्ट्रिप्स को वन बाय वन ऐड करते जाएंगे और इसमें फ्राई करेंगे। तो एकदम से हमने इसे नहीं हिलाना है। दो मिनट जब अच्छे से पक जाए तो उसके बाद हमने इसकी साइड चेंज करनी है। मज़ीद दो मिनट पकाने के बाद हमें इसे हिलाना है और तकरीबन छः से आठ मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पर हमने इसको गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। हल्का सा गोल्डन हो जाए तो हम इसे निकालेंगे, बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करेंगे। इसी पैन में हम ऑयल जो है एक्स्ट्रा निकाल के तीन से चार टेबलस्पून छोड़ देंगे और इसी में हमने डालना है जिंजर और garlic finely chopped one tablespoon और इसको हमने सोते करना है एक मिनट तक। और इसमें डालेंगे हम chilli flakes one tablespoon के करीब। थर्टी सेकंड्स तक इसे भी पकाएंगे और साथ में जाएगा इसमें salt half teaspoon, soya sauce four tablespoon, hot sauce four tablespoon और सिराशा सॉस जाएगा इसमें तकरीबन टू टेबलस्पून और विनेगर जाएगा इसमें वन टेबलस्पून। और इन तमाम चीज़ों को हम बॉयल आने तक पकाएंगे तीन से चार मिनट। जब ये पक जाएगा तो इसमें हम डालेंगे कॉर्नफ्लोर स्लरी। हम कॉर्नफ्लोर का घोल बनाएंगे। वन टेबलस्पून के करीब कॉर्नफ्लोर लेंगे और इसे तीन से चार टेबलस्पून पानी में मिक्स करके इस सॉस में ऐड कर देंगे और इसको आहिस्ता आहिस्ता हमने हिलाना है। फ्लेम हमने अपना लो कर लेना है। दो से तीन मिनट इसको मुसलसल चलाते रहना है ताकि इसमें लम्स या गुठलियाँ ना बने। इसके बाद हमने ऐड करना है इसमें ब्राउन शुगर और black pepper. Brown sugar one tablespoon और ब्लैक पेपर मैंने वन टीस्पून के करीब ऐड किया है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मीठा डालने का मकसद ये है कि ये जो तमाम सॉसेज हैं ये खट्टे होते हैं, तो इससे इसका जो टेस्ट है वो बैलेंस हो जाता है और बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं लगता। अब इसमें जाएंगी वेजेस, जो कि है शिमला मिर्च एक अदद और हरी प्याज दो अदद। उसके मैंने हरे पार्ट्स ले लिए थे और इनको जूलियन शेप में कटिंग किया है। एक मिनट मज़ीद पकाएंगे और इसमें डालेंगे हम अपनी जो चिकन की स्ट्रिप्स हमने फ्राई करके रखी थी तीन से चार मिनट मज़ीद पकाएंगे। हमारी mongolian chicken रेडी हो चुकी है सर्विंग के लिए। इसके लिए हम fried rice रेडी कर लेते हैं। तो उसके लिए हम सबसे पहले एक पैन लेंगे, उसमें क्वार्टर कप के करीब हम डालेंगे ऑयल, गरम करेंगे और दो अंडे फेंट कर इसका ऑमलेट बना लेंगे। और अगर आप चाहें तो इसमें एक चुटकी ज़र्दा रंग भी ऐड कर सकते हैं। दोनों साइड से पकाने के बाद हम इसे निकालेंगे और पीसेस में कट कर लेंगे। अब इसी ऑयल में हम डालेंगे जिंजर और garlic finely chopped one tablespoon और इसको हमने सोते करना है दो मिनट्स तक। इसके बाद मैंने इसमें ऐड करूँगी चिकन। तो आप चाहें तो सिर्फ वेजेस के साथ भी बना सकते हैं। मैंने दो सौ ग्राम चिकन भी ली है, उसको छोटे पीसेस में क्वार्टर में कट करके इसमें ऐड कर दिया है और उसके बाद दो से तीन मिनट इसको पकाएंगे। इसके बाद हम इसे इसमें ऐड करेंगे ब्लैक पेपर तकरीबन वन टेबलस्पून के करीब और साथ में जाएगा salt one tablespoon, soya sauce जाएगा इसमें तकरीबन फोर टेबलस्पून। इन तमाम चीज़ों को मिक्स करेंगे जब तक कि इसको पकाएंगे कि चिकन थोड़ी टेंडर हो जाए। इसको थोड़ी देर हम ढक के रख देंगे। अब विनेगर ऐड करेंगे इसमें दो से तीन टेबलस्पून और साथ में जाएंगी वेजेस, शिमला मिर्च, हरी प्याज और बंद गोभी मैंने डाली है। तकरीबन क्वार्टर क्वार्टर कप मैंने यूज़ किया है तमाम चीज़ों का। और साथ में वही अंडा जो हमने ऑमलेट बना के रखा है इसके पीसेस कट करके ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे। हमें इनको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है ताकि इनका क्रंच भी ख़त्म ना हो और इनका कलर भी ख़राब ना हो। अब मैंने तकरीबन नाइन्टी परसेंट तक डन किए हुए बॉयल राइस लिए हैं वन ग्लास और मैंने इसमें ऐड करके इसको अच्छे से टॉस करूँगी। मिक्स हो जाएंगे तो हम इसको सर्व करेंगे। रेस्टोरेंट में भी इसी तरह सर्व होते हैं, इनको दम पर नहीं लगाते हैं तो ये बहुत ही खिले खिले और ज़बरदस्त से बनते हैं। अब जो mongolian chicken है हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो इसके ऊपर हम स्प्रिंकल करेंगे एंड में सफ़ेद तिल के साथ और गार्निश करने के बाद हम इसे सर्व करेंगे fried rice के साथ। तो दोनों रेसिपीज़ आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और अपना फीडबैक दीजिएगा। अगर आप न्यू हैं तो हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।